मुरादाबाद डवलप्मेंट अथॉर्टी की अंदेखी के चलते गई एक और किशोरी की जान मुरादाबाद के थाना सिविल लाइन चक्कर की मिलक में उस समय हकम्त मच गया जब एक निर्मानाधीन बेल्डिंग का लेंटर गिर जाने से एक किशोरी की उसके मलबे में दब कर मौत हो गई मौकी पर पहुंची पुलिप द्वारा शब को कबजे में लेकर मोरचरी के लिए भेज दिया गया है मौरादबाद के थाना सिविल लाइन चकर की मिलक में इस थानी निवासी जोहर एली का मकान बन रहा था शनिवार को वेल्डिंग के लेंटर डाला जा रहा था निर्मानाधीन मकान का लेंटर अचानक भरभरा कर गिर गया जिसमें भावन स्वामी जोहर एली की रिष्टेदार 15 वर्षिय समरीन बुरी तरहा घायल हो गई जब तक rescue team द्वारा बचाव किया जाता तब तक मलबे में दबी किशोरी समरीन की मौत हो चुकी थी एक नगमा नाम की लड़की मामूली रूप से घायल भी हुई है मौके पर पहुँचे पुलिस के आला अधिकारियों द्वारा तक्कियों की जांच की जा रही है और जो भी दोशी होगा उसके खिलाब कारवाही करने की बात को लिग द्वारा कही जा रही है बताते चले मुरादबाद विकास प्राधिकरन द्वारा मुरादबाद के सुयोजित विकास को लेकर भले ही बड़े-बड़े दावे किये जा रही हूँ लेकिन प्राधिकरन की अनवेख्यां भी कम होने का नाम नहीं ले रही है जिसका जीता जाकता उदाहरंड चकर की मिलक का यह अवैद निर्मान अधीन भवन है जिसमें आज एक किशोरी की जान चली गई मानकों को ताफ में रख कर तयार की जा रही है इमारत प्राधिकरन के अधिकारियों की मिली भगत और उसके दावों की सच्चाई की पोल खोल रहे हैं राधिकरन द्वारा अगर समय रहते संग्यान लिया जाता या रहाईश के बीच बन रही इस इमारत के निर्मान में सुरक्षा के इंतजाम किये जाते तो आज एक किशोरी को जान से हाथ नहीं धोना पड़ता घटना को संग्यान में लेकर जांच कर रहे सीओ सिविल लाइन से जब इस बारे में बात की गई तो उन्होंने बताया कि यह इमारत बीच आबादी में जोरो शोरो पर तयार की जा रही थी पक्षियों के जांच की गा रही है जो भी कत्ते सामने आएंगे उस पर कारवाही की जाएगी और उसी के साथ जो एक और लड़की थी नगमा जो वहां पर मौझूद थी इसके साथ वहां से भागने में काम्याब रही और वो उसको कोई चोट नहीं पहुंची है परन्तु इस जो मलमेवे दबने की इंजरीज की वज़े से समरीन की मृत्ति हो गई है और अब उस पर जो भी पंचायत नामे की और पोस्ट मार्टिंग की कारवाई की जाएगी और आगी का जो भी विदिक कारवाई वो की जाएगी अभी फिलाल इस चीज के उपर जाच नहीं की गई है और जो भी निर्मान कारे चल रहा है उसमें जो लकडी थी जो लिंटर को सपोर्ट करती है उसके तूटने से यह घटना होने की प्रतम दश्टा संभावना लग रही है इसकी पूर्ण रूप से जाच जो है जो इंजि जो लड़की संभीन जिसकी मृत्ती भी है वाकान स्वामी की भाई की लड़की बताई जा रही है और इसके बारे में पुष्टी कार ग्रूप से बता दिये दाएगा